हाय एवरीवन, स्वागत है आपका Grow with Skills में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं SUMIF function की। सम और इफ़ को हम सेपरेटली वर्क करके देख चुके हैं, आज हम इन दोनों को एक साथ यूज़ करके देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि SUMIF की ज़रूरत क्यों पड़ती है। सम से क्या होता है, नॉर्मली हम किसी भी चीज़ का जब हमें टोटल फाइंड आउट करना होता है तो हम नॉर्मल सम को यूज़ करते हैं, बट उसी सम में जब हमारे पास कोई कंडीशन आ जाती है तो हम SUMIF function का यूज़ करते हैं। और SUMIF function के अंदर एक कंडीशन हम दे सकते हैं, एक से ज़्यादा कंडीशन के लिए हम दूसरा फार्मूला यूज़ करेंगे, उसके लिए अभी मैं आपको बताऊंगी कि हम क्या करेंगे। बट अभी बात हो रही है SUMIF की, तो जिसके अंदर हम एक कंडीशन या एक क्राइटेरिया पास कर सकते हैं। तो चलिए, जैसे कि आप देख रहे हैं इसका जो सिंटेक्स है उसके अंदर हमारे पास तीन आर्ग्यूमेंट है। पहला है रेंज, दूसरा है क्राइटेरिया, तीसरा है सम रेंज। तीनों को मैं एक एक करके एक्सप्लेन करूंगी। अब सबसे पहले आपके पास जो टेबल डिस्प्ले हो रही है इस पर है product ID, quantity, price per piece and total amount. Okay, हमारे पास जो क्राइटेरिया है या कंडीशन है वो ये है कि जिनकी आईडी ये है जो मैंने हाईलाइट कर रखी है MO101, उनका हमें टोटल फाइंड आउट करना है। तो ये एक कंडीशन हो गई है कि जिसकी आईडी MO101 है उनका हमें टोटल फाइंड आउट करना है। तो इस कंडीशन को हम नॉर्मल सम से कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पर SUMIF का यूज़ करेंगे। तो SUMIF का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें रेंज देनी होती है। अब वो रेंज क्या होती है, मैं यहाँ पर पहले फार्मूला पुट कर देती हूँ आपके लिए, फिर बताती हूँ। रेंज, रेंज में हमें वो रेंज देनी होती है जिसके अंदर हमारी सर्चेबल वैल्यू है। मतलब जैसे हमें सर्च किसके बिहाफ पे करना है, इस आईडी के बेस पे जिसकी आईडी है MO101, तो वो आईडी जिसके बिहाफ पे हम सर्च करना चाहते हैं वो आईडी कहाँ पर है। ओके, ये बिल्कुल जैसे हम वी लुकअप में करते थे कि लुकअप वैल्यू कहाँ पर है वो टेबल हम लेते थे, तो वैसा ही कुछ यहाँ पर भी है कि जो हम सर्च करने वाले हैं, मतलब जिसके बेसिस पे हमें सर्च करना है, जो हमारी कंडीशन है वो कंडीशन कहाँ पर है, तो वो कंडीशन इस वाले टेबल में है, मतलब इस वाले कॉलम में है, तो रेंज हो जाएगा ये वाला कॉलम। मतलब हमने उन्हें बता दिया कि आपको जो वैल्यू लेनी है वो इस वाले कॉलम में से ही ढूंढनी है। ओके, उसके बाद F4 press कर देंगे वैल्यू को फिक्स करने के लिए, कॉमा। अब हमें देना है अंदर क्राइटेरिया, मतलब कंडीशन। तो कंडीशन हमारी क्या थी कि जिनकी आईडी है ये। ओके, तो कंडीशन को हम तीन तरीके से दे सकते हैं।
आ, कैसे? सबसे पहले आप मैनुअली देंगे यहाँ से M O one zero one, inverted comma के अंदर आप मैनुअली लिख के दे सकते हैं और ये केस सेंसिटिव नहीं हो सक नहीं है तो आप कैपिटल स्मॉल कैसे भी इन वैल्यू को दे सकते हैं, बट इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपको देना होगा। ओके, देन एक और कॉमा लगाएंगे। अब ये पूछ रहा है सम रेंज, तो जो थर्ड आर्ग्यूमेंट है सम रेंज वाला, उसमें हमें उस वैल्यू का रेंज देना होता है जो हमें एज अ आउटपुट चाहिए। तो हमें आउटपुट क्या चाहिए? टोटल, जो भी हमने आईडी दी है उस आईडी का हमें टोटल चाहिए, तो टोटल हमारा आउटपुट है, तो रेंज हो जाएगी इन टोटल की रेंज। एफ फोर प्रेस कर देंगे और तो अब हमारे पास इन तीनों वैल्यूज़ का सम आ चुका है six, six thousand seven hundred. Okay, तो ये तो था एक तरीका जहाँ पर हमने आईडी को मैनुअली लिया। अब दूसरी टाइम हम क्या करेंगे, ये जो आईडी हमने मैनुअली दी थी इसको हम अब सेल का रेफरेंस देंगे। तो वो सेल का रेफरेंस आप इसको भी दे सकते हैं क्योंकि यही वाला हमारी आईडी थी, आप इसको दे सकते हैं और एफ फोर प्रेस कर देंगे, एंटर कर देंगे तो वैल्यू सेम आएगी। और अगर आप इसमें से नहीं देना चाहते हैं तो आप इस आईडी को कहीं पे भी कॉपी करके रख सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने इस वाले सेल में ले लिया, तो अब मुझे जो क्राइटेरिया देना है वो मैं इस वाले सेल को दे सकती हूँ। इस वाले सेल को ले लेंगे इस बार और एफ फोर से इसको भी फ्रीज कर देंगे और एंटर कर देंगे। तो इन तीनों में से आपको जो भी बेटर लगता है क्राइटेरिया के लिए वो आप यूज़ कर सकते हैं। आप मैनुअली दे सकते हैं, आप यहाँ से सेल को सिलेक्ट कर सकते हैं या उस आईडी को दूसरी जगह लेके उसको दे सकते हैं। जैसे हम लुकअप वैल्यू में देते थे, एक अलग टेबल बनाते थे और लुकअप वैल्यू लेते थे, बिल्कुल वैसे ही आप यहाँ पे अलग से कर सकते हैं। ओके, अब हम मूव करते हैं एक और एग्जाम्पल की तरफ, जहाँ पर क्या है, हमारे पास प्रोडक्ट है, क्वांटिटी है, प्राइस है, टोटल है। ओके, अब हमारे पास जो क्राइटेरिया है, मतलब जो कंडीशन है, वो ये है कि हमें टोटल प्राइस फाइंड आउट करना है जिनकी क्वांटिटी क्या है, सेवेंटी है या सेवेंटी से ऊपर है। यहाँ पर हमने ऑपरेटर्स का यूज़ किया है जो है ग्रेटर देन और इक्वल टू। ओके, तो ये हमारी कंडीशन है कि ग्रेटर देन इक्वल टू सेवेंटी के होना चाहिए, या तो सेवेंटी के बराबर क्वांटिटी होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। जहाँ पर भी ऐसी क्वांटिटी आपको मिलती है उसका टोटल फाइंड आउट करके देना है। ओके, तो ये भी हम क्राइटेरिया हम अपने हिसाब से दे सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम क्राइटेरिया को नोट डाउन कर लेंगे, इक्वल टू सेवेंटी। ये हमने criteria means condition note down कर लिया। ओके, अब हम क्या करेंगे, फॉर्मूला पुट करेंगे, SUMIF रेंज पूछ रहा है, तो ये जो हमारी कंडीशन है, ठीक है, वो कंडीशन क्या है कि क्वांटिटी होनी चाहिए 70 के बराबर या 70 से ऊपर। तो क्वांटिटी वाली कंडीशन है, इसलिए जो रेंज होगी वो क्वांटिटी वाला कॉलम होगा। ओके, अगर हमारी ये कंडीशन हमारे प्रोडक्ट के बेसिस पर होती या प्राइस पर पीसेस के बेसिस पर होती तो हमारी रेंज चेंज हो जाती है। अगर प्रोडक्ट के बेसिस पर होती तो रेंज ये होती, प्राइस पर पीस के बेसिस पर होता तो रेंज ये होती, बट हमारी जो कंडीशन है वो क्वांटिटी के बेसिस पर है, तो इसलिए हमारा रेंज होगा ये वाला। ओके, एफ फोर प्रेस करेंगे, कॉमा प्रेस करेंगे, क्राइटेरिया देना है तो क्राइटेरिया के लिए हम इस वाले सेल को सिलेक्ट कर लेंगे। ओके, इस वाले सेल को सिलेक्ट करेंगे, एफ फोर प्रेस करेंगे, कॉमा करेंगे। अब सम का रेंज हमें एज अ आउटपुट क्या चाहिए, टोटल चाहिए, तो रेंज हो जाएगा ये वाला कॉलम। एफ फोर प्रेस करेंगे और एंटर कर देंगे, तो ये टोटल आ गया है। ओके, ये तो था हमने इस वाले सेल को लिया। अगर आप इस वाले सेल को नहीं लेना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, वही सेम रेंज देंगे, एफ फोर कॉमा, जहाँ पर हमने क्राइटेरिया के लिए इस सेल को सिलेक्ट किया था वहाँ पर आप डबल इन्वर्टेड कॉमा के साथ नॉर्मली क्राइटेरिया राइट डाउन कर सकते हैं। ओके, देन ये वाला सेल एफ फोर और एंटर, तो दोनों का आउटपुट सेम आया क्योंकि आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, सेल के थ्रू भी और मैनुअली टाइप करके भी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और SUMIF का यूज़ समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा and I will see you on my next one. Thank you so much, bye bye.